दूंगा।
खुद चोचू का मुरब्बा है, ये भी जान लीजिए। दानिश अली अपने खुद है, उनका क्यों नहीं एमपी सब बसपा का खड़ा हुआ दसों एमपी? रोने से होता है। साहब बॉक्सर भी हैं, क्रिकेटर भी हैं, बैरिस्टर भी हैं, अल्लाह ने सब खूबी दिया है। तो बिधूड़ी साहब को पता चल गया। मुसलमानों को गाली नहीं दी, ये दिखलाया कैरेक्टर कि आरएसएस के पाठशाला में, BJP की पाठशाला में क्या पढ़ाई होती है। दूसरे को गाली नहीं दी, हो गई। यही टर्म सब कुछ था, पूरे देश ने देख लिया कि आपने एक संसद को संसद के परिसर में, संसद के अंदर बेइज्जत होने दिया। ट्राइबल कम्युनिटी महिला बिल की तो बात की, लेकिन ट्राइबल कम्युनिटी से, आदिवासी समाज से एक महिला आती है, उसको तो इस उन्होंने सदन में नहीं बुलाया कि क्या वो विधवा है इसलिए आपने नहीं बुलाया। महिलाओं की बात की, उनसे ना शुरुआत कराते इस पावन अवसर पर, लेकिन आपने नहीं करवाया। राजनाथ जी आपके सामने निंदा से क्या होता है, आपको माई बहन गाली दे दें, आप निंदा कर लीजिए फिर, और इससे आचरण पता चलता है, संस्कार पता चलता है। आज तक प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं, साढ़े नौ साल हो गया, बतला दीजिए।
कभी
इतना डींग हाँकते हैं, इतना अपने आप को ताकतवर दिखाते हैं, बतला दीजिए आज तक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो
दिल्ली से भाजपा सांसद रमेश बिधूड़ी ने अमरोहा से बीएसपी सांसद कुंवर दानिश अली को गालियां दी संसद भवन में, और उस पर जो है BJP के जो सांसद है, दो सांसद, वो मुस्कुरा रहे थे पीछे से। इन्हीं सब मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए AIMIM के प्रवक्ता आदिल हसन हैं। क्या कहिएगा, एक मुस्लिम सांसद को भद्दी भद्दी गालियां दी जा रही थी और BJP के दो सांसद महोदय पीछे से मुस्कुरा रहे थे, उसमें से एक पटना के भी सांसद हैं।
सांसद नहीं, सिर्फ केंद्र मंत्री रहे हैं, दोनों अटल जी के साथ रहे हैं, आडवाणी जी के साथ रहे हैं। तो क्या अटल जी की शिक्षा दीक्षा में कुछ कमी रह गई थी क्या? हाँ, ये ऐसा नहीं कि ये नया छिटबैया कोई है। अटल जी के साथ रहे, अटल जी को पूरा देश सम्मान देता है। अटल जी संस्कार का मतलब था भाई, अटल जी के साथ रहे, समझ लीजिए जब modi जी के, modi जी नहीं आए थे, वो अटल युग का आदमी है।
पिछले बार भी मंत्री थे, चौदह में भी
अगर वहाँ भी आप नहीं सीखे तो क्या सीखे? और ये भी लिख लीजिए, दोनों को टिकट नहीं मिलने जा रहा है, ये भी आप लिख लीजिए, तीनों को नहीं मिलने जा रहा है। भाजपा बिधूड़ी को भाजपा नहीं देगी, भाजपा उतना ही इस्तेमाल करती है।
बिधूड़ी को भी नहीं मिलेगा।
भाजपा गाली दिलवा दी, भाजपा की खासियत है। मुसलमान को विदेश में गले मिलो, modi जी का ये खासियत है, मुसलमानों से गले मिलो, देश में गलियाओ। क्यों नहीं किसी भारतीय मुसलमान से गले मिलते हैं modi जी? देश की आज़ादी में हम लड़ते हैं, देश की कुर्बानी के लिए हम जीते मरते हैं, सरहद पे हम रहते हैं, जहाँ ज़रूरत पड़ती है हम रहते हैं। पाँच विकेट लेते हैं तो आप बहुत वाह वाह करते हैं, फिर आप उसी संसद में गाली देते हैं। modi जी ने शुरुआती भाषण में क्या कहा था कि आचरण देखा जाएगा, बोली देखी जाएगी। तो क्या modi जी आपके शिष्यों का यही आचरण है? मुसलमानों को यही आप दिखलाना चाहते हैं? और आपने मुसलमानों को गाली नहीं दी, ये दिखलाया कैरेक्टर कि आरएसएस के पाठशाला में, BJP की पाठशाला में क्या पढ़ाई होती है। दूसरे को गाली दो। अब महिलाओं पर आपका क्या है, निशिकांत दुबे ने क्या कहा सुन लिया आपने। आपने मुसलमानों पर क्या कहा, मणिपुर में क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ क्या हो रहा है आपने देखा। हर जगह तो आप ये हाल है आपका। मराठा कम्युनिटी का रिजर्वेशन अभी तक लटका हुआ है, आपके साथ तो मामला दिखा हुआ है, सीमांचल का मामला देख ही रहे हैं आप। हर जगह आपकी शिरोमणि अकाली दल से लड़ाई होती है। कनाडा का मामला आपके सामने हो ही रहा है। modi जी किस मा-, छप्पन इंच का सीना चाइना के मामले में चुप है, लिप बाम लगा हुआ है।
आखिर बतलाइए
बिरला साहब क्यों खामोश थे? एक मुस्लिम सांसद को भरिया सरेआम मतलब भद्दी भद्दी गालियां दी दी जा रही थी और बिरला साहब खामोश थे।
भाई, अफसोस होता है बिरला, बिरला जी से अफसोस होता है कि बिरला जी इतना बड़ा नाम, ओम प्रकाश बिरला नाम था। भाई सोमनाथ चटर्जी भी स्पीकर रहे हैं, देश उनको भी याद रखेगा, आपको भी याद रखेगा। जैसा कीजिएगा वैसा कीजिएगा, परमानेंट नहीं होता है। दोबारा चीफ मिनिस्टर राजस्थान नहीं बनिएगा बिरला जी, ना द, ना दोबारा आपको स्पीकर बनाया जाएगा। हो गया जो दुकानदारी थी हो गई, यही टर्म सब कुछ था। पूरे देश ने देख लिया कि आपने एक संसद को संसद के परिसर में संसद के अंदर बेइज्जत होने दिया और आपने, आपने संजय सिंह को डिसमिस, आपने ए, दूसरे को किया, आपने अधीर रंजन चौधरी पर कार्रवाई की, विपक्ष के दूसरे सांसदों पर कार्रवाई की, लेकिन आपने भाजपा पे कभी कार्रवाई नहीं की। और कितनी गुलामी कीजिएगा उसकी, सरकार की गुलामी के लिए स्पीकर नहीं बनता है, स्पीकर सदन का कस्टोडियन होता है। modi जी ने एक ट्राइबल कम्युनिटी महिला बिल की तो बात की, लेकिन ट्राइबल कम्युनिटी से आदिवासी समाज से एक महिला आती है, उसको तो इस उन्होंने सदन में नहीं बुलाया। किसी ने ठीक कहा कि क्या वो विधवा है इसलिए आपने नहीं बुलाया। महिलाओं की बात की उनसे ना शुरुआत कराते इस पावन अवसर पर, लेकिन आपने नहीं करवाया। आखिर आखिर आप पर सवाल उठते हैं तो ये सवाल जायज़ है। राष्ट्रपति को आना था, पहला दिन नया था, आप हॉलीवुड की और बॉलीवुड की बॉलीवुड के लोगों को बुला लिया, लेकिन देश की राष्ट्रपति जो है इतनी सम्मानित पद है, पद के लोग को आप नहीं बुला पाते हैं।
राजनाथ सिंह तो इसका निंदा की, आपने देखा होगा।
भाई निंदा से क्या होता है? निंदा से राजनाथ जी आपके सामने, निंदा से क्या होता है? आपको माई बहन गाली दे दें, आप निंदा कर लीजिए फिर। और इससे आचरण पता चलता है, संस्कार पता चलता है। क्या आरएसएस के पाठशाला में क्या BJP का यही आचरण है, यही सिलेबस में पढ़ाई होता है, मुसलमानों को गाली दो?
अच्छा आदिल जी, ये बताइए कि भारत के प्रधानमंत्री माननीय Narendra Modi इस पर चुप क्यों और खामोश क्यों, कुछ बोल क्यों नहीं रहे?
modi जी हर मुद्दे पे चुप रहते हैं। चाइना पे नहीं बोलेंगे, पंद्रह लाख पे नहीं बोलेंगे, दो करोड़ रोजगार पे नहीं बोलेंगे, महंगाई पे नहीं बोलेंगे, स्मार्ट सिटी पे नहीं बोलेंगे, पाकिस्तान पर नहीं बोलेंगे। इनकी खासियत है चुप रहने की। आज तक प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं, साढ़े नौ साल हो गया, बतला दीजिए।
कभी नहीं।
इतना डिंग हाँकते हैं, इतना अपने आप को ताकतवर दिखाते हैं, बतला दीजिए आज तक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आदमी नहीं करे उससे अच्छा तो डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब, एच डी देवगौड़ा साहब, इंद्र कुमार गुजराल साहब, पी वी नरसिम्हा राव साहब, एक साहब सब गुजरे हैं, उन्होंने हिम्मत दिखाई है। आप जिसको कमज़ोर समझते थे वो आपसे ज़्यादा ताकतवर निकला, प्रेस को फेस किया।
लेकिन एक बार Narendra Modi बोले थे, मेरे दलित भाइयों को मत मारो, अगर मारना है तो मुझे मारो, मुझे।
इनका नोटबंदी में ये कहा था मुझे चौराहा पे ये कर दो, दलित भाइयों में कहा था, रोहित वेमुला मामले में, कथनी और करनी में बहुत अंदर है। अमित शाह ने कह ही दिया जुमलाबाज है, तो जुमला ही समझिए, क्या कीजिएगा।
दानिश अली तो रो रहे हैं, बोल रहे कि सदन छोड़ दूंगा।
दानिश अली खुद चोचू का मुरब्बा है, ये भी जान लीजिए। दानिश अली अपने खुद है, उनका क्यों नहीं एमपी सब बसपा का खड़ा हुआ दसों एमपी? रोने से होता है। हाँ, रोने पार्लियामेंट में आप रोने गए हैं कि आप अपने कम्युनिटी को, इलाके को, क्षेत्र को रिप्रेजेंट करने गए हैं? और राहुल गांधी को मनन खान नहीं दिखते हैं, राहुल गांधी को दानिश अली दिखे, उनका नूह का एमएलए गिरफ्तार होता नहीं दिखता है। ये मोहब्बत के किसान का ये ढकोसला है।
मोहब्बत की दुकान खोलने गए थे राहुल गांधी।
ये ऐसी मोहब्बत की दुकान कहाँ जहाँ पर इंसाफ ना हो, जहाँ पर मुसलमान को स्पेस ना मिले, हिस्सेदारी नहीं मिले। राहुल गांधी मुसलमानों पर कब बोले हैं बतलाइए।
रमेश बिदु
मुसलमाने जिताता है उनको वायनाड से।
रमेश बिधूड़ी को तो रमेश बिधूड़ी जो है वो तो आपके ओवैसी साहब को भी बोले थे,
बोले थे तो ओवैसी साहब क्या जवाब दिए थे, नहीं सुने थे?
सुने थे, बैठ गए थे बिधूड़ी साहब।
तो बस समझा आके फड़िया ले, बस भूल के जान रहे हैं कि तुम्हारा हलीम और बिरयानी और गूदा और पाया की क्या ताकत है, माशाअल्लाह। जान ही रहे हैं हैदराबाद शहर के बैरिस्टर साहब, बॉक्सर भी हैं, क्रिकेटर भी हैं, बैरिस्टर भी हैं, अल्लाह ने सब खूबी दिया है, तो बिधूड़ी साहब को पता चल गया।
अच्छा, BJP के सांसदों को क्या कहिएगा, आखिरी बात बता दिए, BJP के सांसदों को क्या कहिएगा जो बदजुबानी हमेशा वार करते हैं मुसलमानों के प्रति?
भाई इनका कैरेक्टर, इनका कैरेक्टर यही है, इनकी कैरेक्टर यही है।
चलिए, इनका BJP वालों का कैरेक्टर यही है, मुसलमानों को गाली देना। ये थे हमारे साथ बातचीत करते AIMIM के प्रवक्ता आदिल हसन साहब थे। तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट में जवाब जोड़ दीजिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।